फिल्म के शुरुआती दृश्य की शुरुआत पृथ्वी के ऊपर बादलों के दिखाई देने से होती है और एक मृत्यु कथाकार पुरुष की आवाज सुनाई देती है कि कोई हमेशा के लिए नहीं रहता है या तो वह बहुत अधिक संघर्ष करता है। मेरी सलाह है कि किसी भी स्थिति में घबराएं नहीं। अब बर्फ के मैदान में एक गुजरती ट्रेन दिखाई देती है और मुख्य पात्र लिजेल है। यह युग नाजी जर्मनी द्वितीय विश्व युद्ध है। लिजेल का सामना ट्रेन में अपने छोटे भाई की मौत से होता है, जिसे रुकने वाली जगह पर दफनाया जाता है। अब जर्मनी में 1938 का समय दिखाया गया है और कार में बैठी लिजेल बर्फ के मैदान से गुजरती है। वास्तव में वह अपने नए स्थान पर जा रही है पालक माता पिता। माता का नाम रोजा और पिता का नाम हंस है। वह अपने घर पहुंचती है। अगली सुबह हंस एक संगीत वाद्य यंत्र बजा रहा है और गुड मॉर्निंग कहता है क्योंकि लिजेल नीचे आता है। रोजा लिजेल से मुझे मामा कहने के लिए कहता है, जबकि पापा हंस के लिए। थोड़ी देर बाद कोई दरवाजा खटखटाता है। वहाँ है रूडी नाम का एक बच्चा। बाद में वह लिजेल का सबसे अच्छा दोस्त बन जाता है। लिजेल रूडी के साथ स्कूल जाता है। जब रूडी और लीजल स्कूल पहुंचते हैं और कक्षा में जाते हैं, जहां उन्हें शिक्षक के सामने खड़े बच्चे मिलते हैं। शिक्षक लिजेल का नाम पूछता है और उसे चाक देता है ताकि वह कर सके बोर्ड पर उसका नाम लिखें। लिजेल अनपढ़ है, इसलिए वह बोर्ड पर तीन क्रॉस चिन्हित करती है, जहां हम जानते हैं कि लिजेल को लिखना नहीं आता है। सभी बच्चे मजाक करते हैं, लेकिन शिक्षक सभी को मौन कहते हैं और लीसेल को अपनी सीट पर जाने के लिए कहता है। बाद में लिजेल घर वापस आती है और उसकी माँ उसे अंदर ले जाती है। रात में लीजेल के पिता उसे शुभ रात्रि कहते हैं और देखते हैं कि लिजेल के पास एक किताब है। टिल्ड टिल्ड हंस पूछता है, क्या यह वास्तव में तुम्हारा है? लिसेल जवाब देता है, यह हमेशा मेरा है, यह मेरे भाई का है। फिर वह पूछता है, क्या आप जानते हैं कि यहाँ क्या लिखा गया है? इस पर लिसेल जवाब देता है, नहीं, क्योंकि वह पढ़ना नहीं जानती। हंस कहते हैं, मैं एक अच्छा पाठक नहीं हूँ। इसके बावजूद चलो शुरू करते हैं। फिर वे किताब पढ़ते हैं। वर्दी पहनकर लिजेल एक गीत गाती है अगली सुबह जर्मनों के बारे में। इस बीच नवंबर 1938 का समय दिखाया गया है, जहां सेना हिंसक व्यवहार करते हुए बाजार में खिड़की के शीशे तोड़ रही है।
अब एक घर का दरवाज़ा किसी के द्वारा खटखटाया जाता है और मैक्स नाम के एक नए चरित्र का परिचय दिया जाता है। वह एक यहूदी है। वह सैनिकों से बच निकलता है। फिर लिजेल हाउस को फिर से दिखाया जाता है, जहां लिजेल के पिता हंस उसे पढ़ना सिखाते हैं और कहते हैं, मेरी मृत्यु के बाद मेरे सटीक दफन के बारे में मुझसे वादा करो। फिर हंस ने मेरे साथ आने के लिए कहा, मेरे पास आपके लिए सरप्राइज है और लिजेल को तहखाने में लाता हूँ, जहां दीवार पर लिखे हुए शब्द और अक्षर हैं। इसे डिक्शनरी कहते हुए वह उसे एक चाक सौंपता है और इन शब्दों को यहाँ लिखने की अनुमति देता है। लिजल को पढ़ने और लिखने का शौक है, इसलिए आनंद से भर जाता है। लीसेल कहते हैं, धन्यवाद पापा। बाद में कोई घर में हंस को लेने के लिए दरवाजा खटखटाता है। हंस ने लिजेल को जल्दी आने के लिए कहा, अन्यथा हम परेड को याद करेंगे। यह रात का समय है, सभी शहर के लोग एक ऐसी जगह पर एकत्रित होते हैं जहां एक सैन्य अधिकारी भाषण दे रहा होता है। उनका मानना है कि राष्ट्रीय समाजवादी क्रांति के दौरान हमारे राष्ट्र को कम करना चाहिए। हमारा संकल्प नैतिक और बौद्धिक रूप से खुद को साफ करना है। टिल्ड शिक्षा, रंगमंच, साहित्य, फिल्म और प्रेस सभी सहायक स्तंभ हैं जो हमारे राष्ट्र के व्यक्तित्व को आकार दे सकते हैं। यही हमारे एकत्रित होने का कारण है ताकि हम अपने आप को बौद्धिक गंदगी से मुक्त कर सकें। तब वे बीच में रखी किताबों के ढेर को जला दो। और वह कहते हैं, हमें उस बीमारी को जड़ से उखाड़ना है जिसने पिछले 20 सालों से जर्मनी को संक्रमित किया है। युद्ध में हम अपने दुश्मन का सामना करेंगे होता है और अपने भविष्य के लिए तब तक खड़े रहते हैं जब तक हमें अंतिम जीत नहीं मिल जाती। ऐसा युद्ध हमारे दुश्मन को नष्ट कर देगा। लिसेल इसे ध्यान से सुनता है और सभी लोग नारे लगा रहे हैं। अधिकारी यह भी कहते हैं कि हम सभी कम्युनिस्टों और यहूदियों को खत्म कर देंगे। फिर उन्होंने नारे लगाए, ग्रेट जर्मन एडोल्फ हिटलर। फिर सभी लोग हाथ सीधा करके गाना गाते हैं। कुछ देर बाद सब चले जाते हैं। लिजेल किताबों की जलती हुई जगह पर जाती है और एक गिरी हुई किताब को अपने कोट में छुपाकर उसे उठा लेती है। वहां आकर हंस कहता है कि मैंने तुम्हें मुझसे चर्च में मिलने के लिए कहा है। लिजल कहते हैं, सॉरी पापा। किताबों के पन्ने इधर-उधर बिखरे पड़े हैं।
लीजेल खांसती है क्योंकि उसके कोट में जली हुई किताब है। हंस कहते हैं कि इसके बारे में कुछ भी नहीं जानते, लेकिन केवल उच्चारण करते हैं, हम इसे गुप्त रखेंगे और इसे अन्य किताबों की तरह बेसमेंट में पढ़ेंगे। लिजेल प्रसन्न है और पूछता है, क्या मेरे असली मामा कम्युनिस्ट थे? क्या वह हिटलर था जिसने मेरी माँ को मार डाला? और कहता है, मुझे हिटलर से नफरत है। हंस ने इसे किसी के सामने कहने से मना किया। घर आकर लिजेल ने एच जी वेल्स द्वारा द इनविजिबल मैन नाम की किताब पढ़ी। अचानक कोई दरवाज़ा खटखटाता है। वास्तव में वह वही चरित्र मैक्स है जो पहले यहूदी सेनानी है। वह चिंतित स्थिति में मदद माँगता है। रोजा और हंस उसे ऊपर जाने का सुझाव देते हैं। हंस ने लिजेल को सूचित किया, मैक्स के पिता युद्ध में मेरे लिए अपने जीवन का बलिदान करते हुए मर गए और मैं उनके परिवार का ऋणी हूँ। फिर वह लिजेल से कहता है, मुझे अपने शब्द दो कि तुम न तो हमारे आगंतुकों के बारे में किसी को बताओगे और न ही अपनी आत्मा को। लिजेल शब्दों को रखने का आश्वासन देता है और अगले दिन स्कूल जाता है। स्कूल के बाद रूडी के साथ खेलकर वह अपने घर आती है। जब यहूदी मैक्स रात को सो रहा होता है और उसके हाथ में एक किताब होती है। लिजेल अपनी किताब लेने के करीब है, अचानक मैक्स जाग गया और उसे जिज्ञासु लड़की कहते हैं। वह किताब के बारे में पूछते हुए अपनी किताब वापस लौटाती है। मैक्स कहते हैं, यह हिटलर के बारे में है। लिजेल पूछता है, क्या आप खुद को हिटलर से छुआ रहे हैं? क्या आप कम्युनिस्ट हैं? क्या उन्होंने तुम्हारी माँ को मार डाला है? अगली सुबह रोजा लिसेल के पास आती है, उसे कुछ कपड़े धोने का काम सौंपती है और एक घर जाने के लिए कहता है। कुछ ही देर में वह रूडी के साथ उस घर पहुँच जाती है, जहाँ एक बूढ़ी औरत इल्सा उसे लाइब्रेरी में ले जाकर अंदर बुलाती है। उसे शायद यह समझ में आ गया कि लिजेल सीखने की इच्छुक है। किताबों को छूकर लिजेल को खुशी महसूस होती है और वह द ड्रीम करियर नाम की किताब लेती है। वह फिर याद करती है कि रूडी बाहर उसका इंतजार कर रही है, इसलिए बूढ़ी औरत इल्सा को बता रही है। लेकिन बूढ़ी औरत इल्सा उसे किसी भी समय किताब पढ़ने के लिए आने की पेशकश करती है। अब मैक्स को तहखाने में दिखाया गया है क्योंकि हंस के परिवार को सैनिकों के छापे का डर है।
क्योंकि मैक्स यहूदी है। लिजेल भी तहखाने में जाता है और किताब पढ़ना जारी रखता है। और एक नया शब्द हमेशा तहखाने की दीवार पर चाक से लिखता है, इसे कठिन मानते हुए। मैक्स उससे पूछता है, तुम्हें ये शब्द कहाँ मिलते हैं? उस पर लिजेल इसे एक रहस्य कहते हैं। बाद में वह उस जगह का खुलासा करती है, जहाँ वह किताब पढ़ने जाती है और उसे याद करती है। बाद में मैक्स ने लिजेल को एक किताब भेंट की। वह बोलता है, मैंने अपने धर्म से सीखा है कि हर जीव, हर पत्ता और हर पक्षी जीवित है क्योंकि उनके पास जीवन के गुप्त शब्द हैं। अगर हम मिट्टी और खुद के बीच अंतर बताना चाहते हैं तो हमें शब्दों का इस्तेमाल करना होगा। शब्द जीवन के लिए आवश्यक है। धीरे धीरे बर्फबारी से ठंड बढ़ जाती है और बेसमेंट के ठंडे तापमान के कारण मैक्स बीमार पड़ जाता है। अब लिजेल सोचता है, मैक्स मर जाएगा और अपने मृत भाई की पसंद उस पर डाल देता है और हमेशा की तरह किताबें पढ़ता है। एच जी वेल्स द्वारा अदृश्य आदमी। एक अजनबी यहाँ फरवरी में आया और कटी हुई हवा और बर्फ चलाने के सर्द दिन। उसके मरने तक कोई उसके बारे में नहीं जान सका। बाद में लिजेल चुपके से खिड़की से बूढ़ी औरत के घर की लाइब्रेरी में जाती है और एक किताब चुरा लेती है, क्योंकि इल्सा का पति उसे कपड़े धोने की सेवाओं का उपयोग करने से मना करता है। समय बीतने के साथ वह पुस्तकालय से छुपे हुए तरीके से एक एक करके किताबें चुराती रहती है और रूडी को भी इसके बारे में पता चल जाता है। लेकिन वह कहती है, मैंने तो सिर्फ उधार लिया है। उसके बाद लिजल मैक्स को रूडी के बारे में भी बताता है। अब कई सैनिक इस क्षेत्र में यहूदी या साम्यवादी उपस्थिति की जांच के लिए अपनी यात्राएं करते हैं। लिजल का परिवार सतर्क है। रात के समय क्षेत्र के लोग सैनिकों के छापेमारी पर अपने बैग बाहर आकर एक जगह चले जाते हैं। मैक्स को घर पर छोड़कर रोजा और हैंस भी लीसेल के साथ उस जगह छिप जाते हैं। लेकिन मैक्स घर से बाहर आता है और खुशी महसूस करता है। वह खुशी से आकाश के तारों को देख रहा है कि अचानक एक सैनिक वैन उसके पास आती है। वह जल्दी छिप जाता है। वह अगले दिन छोड़ने का फैसला करता है ताकि उसकी उपस्थिति के कारण इस परिवार को नुकसान न पहुंचे। मैक्स के जाने से लिजेल दुखी हो जाता है। मैक्स रात के अंधेरे में निकल जाता है। लिजेल बहुत रोती है, रोजा और हंस भी परेशान है।
फिर अगले दिन यह भी पता चलता है कि Liesel के सबसे अच्छे दोस्त को भी कुलीन प्रशिक्षण के लिए चुना गया है कि वह गर्मियों में शुरू करेंगे। इस बीच हंस को सेना द्वारा उसके चयन के लिए एक पद भी प्राप्त होता है। Liesel कहते हैं, रूडी भी हर कोई विदा हो रहा है। हंस ने अपनी माँ रोजा की देखभाल करने की सलाह दी क्योंकि वह पर्याप्त मजबूत नहीं है। हंस भी चला जाता है। बहुत दिनों के बाद Liesel एक किताब पकड़े सीढ़ियों पर बैठी है। कुछ ही देर में रेंजर वैन वहां पहुंचती है और हंस आ जाता है। Liesel उसे देखकर प्रसन्न होता है और कहता है, पापा, जैसे तुम घर वापस आ गए हो। अपने घर में बैठे हंस Liesel के साथ बातचीत करते हैं। Liesel कहते हैं, मैं आश्चर्यजनक रूप से मैक्स के बारे में सोच रहा था कि वह कहाँ है। हंस वही कहते हैं, युद्ध फिर छिड़ गया है क्योंकि ये युद्ध के दिन है। अगले दिन सब कुछ नष्ट हो जाता है, घर धूल में धराशायी हो जाते हैं, लाशें हर जगह बिखर जाती है। सब कुछ पूरी तरह से नष्ट हो गया है। सिपाहियों को एक जगह के नीचे जिंदा लड़की मिली। वह Liesel है जो बच गई है और वह घायल हो जाती है और कहती है, मामा, पापा जैसे बाहर आते हैं। लेकिन उनका परिवार नहीं रहा। रोजा, हंस और रूडी सभी मर चुके हैं। होश में आने पर उसे ईंटों के नीचे एक किताब मिलती है। दौड़ते हुए वह उस महिला को गले लगा लेती है। दो साल बाद Liesel को रूडी के पिता दर्जी की दुकान में सेवा करते हुए दिखाया गया है और वह दरवाजे पर मैक्स की दृष्टि पकड़ती है और वह उससे खुशी से मिलती है। अब 1945 का समय दिखाया गया है और संयुक्त राज्य के सैनिकों ने जर्मनी पर कब्जा कर लिया है। अब कहानी अपने अंत की ओर बढ़ती है। वैसे ही बादलों का नजारा जैसे ओपनिंग सीन में दिखाया गया था। तब मृत्यु कथाकार पुरुष आवाज सुनाई देती है, मुझे महान चीजों का सामना करना पड़ा। मैंने दुनिया के सबसे बड़े विनाश में भाग लिया है। मैंने बड़े चमत्कार भी देखे हैं, लेकिन मैं सिर्फ इतना कहूंगा कि कोई भी हमेशा के लिए नहीं रहता है। अंत में मैं Liesel पहुंचा, अहंकारी आनंद से भरा हुआ, क्योंकि उन्होंने अपने जीवन के नब्बे साल बुद्धिमानी से बिताए थे। उनकी कहानियों से कई लोग प्रभावित हुए।
मैक्स की दोस्ती Liesel की तरह चिरस्थायी थी। अपने अंतिम विचारों में उसे कई जीवन का सामना करना पड़ता है जो उससे बंधा हुआ था। अपने तीन बच्चों और हंस, रोजा और रूडी के साथ एक पोते के रूप में। अंत में शांति के अलावा कोई शब्द नहीं था।